हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यदि आप atm के थ्रू अपने बैंक में पैसे डिपॉजिट करना चाहते हैं, पैसे डालना चाहते हैं, तो आज आप ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा प्रैक्टिकली ATM machine में जाकर कि आप कैसे अपने अकाउंट में पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। तो चलिए आज के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, अभी हम लाइव मनी डिपॉजिट करेंगे अपने अकाउंट में और उसके लिए मैं ATM machine के पास आ चुका हूं और यहां पर मैं आपको एक बार ओवरव्यू दिखा देता हूं इसका इंटरफेस कैसा है। और इसके बाद हम यहां पर चलिए अब इंसर्ट कर लेते हैं अपना कार्ड। और ATM कार्ड इंसर्ट करते ही आपके पास स्क्रीन में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपको अपना कार्ड जो है वो रिमूव नहीं करना है, बाहर नहीं निकालना है जब तक आपका पूरा लेन देन ना हो जाए, तो अभी उसको रहने देना है। और इसके बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आपको इसमें अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। चलिए मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर 10 से लेकर 99 तक के कोई भी दो अंक के रैंडम नंबर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं 85 करने के बाद येस पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर आपको पिन इंटर करना है जो कि आपका ATM का पिन होगा और इसे कभी भी शेयर मत कीजिएगा किसी के साथ। पिन इंटर करते ही आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें आपको बैंकिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको डिपॉजिट के ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। इसमें आपको Cash deposit के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। Cash deposit करते ही आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है और वेट करने के बाद आपको बोला जा रहा है कि आपको यहाँ पर कोई भी सर्विस चार्जेस नहीं लगेगा। तो चलिए मैं अब इसे कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू करते ही आपको यहाँ पर अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है जो कि जनरली सेविंग होता है और मैं सेविंग करता हूँ, मेरा सेविंग अकाउंट है। यदि आपका करंट अकाउंट है तो आप करंट अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सब कंप्लीट करते ही आपका ये कैश वाला बॉक्स ओपन होगा लगभग 4 से 5 सेकेंड बाद और इसमें अपने कैश इंटर करना है आपको। चलिए मैं पाँच पाँच सौ के दो नोट इंसर्ट करता हूँ और उसके बाद मैं इस पर इंटर क्लिक करता हूँ। इंटर पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ी देर वेट करना है और आपको ये प्रोसेस करके बता देगा कि आपने इसमें कितने पैसे इंसर्ट किए हैं, यानी कि डिपॉजिट किए हैं। तो आपको पाँच पाँच सौ के दो नोट दिखाएंगे जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पाँच सौ के दो नोट और टोटल एक हज़ार। यदि मैं और इसमें ऐड करना चाहता हूँ मनी तो ऐड मोर कैश पर क्लिक करूँगा। इसके बाद मैं इसमें दो दो सौ के दो नोट और इंसर्ट करता हूँ, डिपॉजिट करता हूँ। इसके बाद इंटर पर क्लिक करूँगा।
मैं आपको ये दो बार तीन बार करके इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। यदि आपको सिर्फ एक ही बार इंसर्ट करना है तो आप 500 और 200 के नोट एक साथ डाल सकते हैं, लेकिन मैं अलग-अलग करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और इतना करते ही आपको यहाँ पर फिर से पूरा चीज़ दिखा दिया गया है कि आप 200 के दो नोट डाले हैं और टोटल 1400 हुआ है। मैं फिर से एक बार एड मोर कैश करता हूँ और कुछ ख़राब टाइप का नोट डाल के देखता हूँ, मतलब सौ सौ के चार नोट डाला हूँ और एक थोड़ा सा कमज़ोर टाइप का है, तो देखते हैं वो रिटर्न निकल पाता है या फिर पूरा एक्सेप्ट कर लेता है। तो थोड़ा देर बाद पता चल जाएगा आपको, थोड़ा वेट करना है और वेट करने के बाद ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपको बता देगा प्लीज़ रिमूव योर कैश, मतलब आपका, जी हाँ, एक नोट थोड़ा बेकार टाइप का है, ख़राब है, तो इसे वापस कर दिया, बाकी तीन नोट सौ सौ के ले लिए हैं। अभी टोटल अपना सत्रह सौ रुपये इंसर्ट हो चुका है, डिपॉजिट हो चुका है। अब हम कंफर्म पर क्लिक करेंगे। दोस्तों इसको कंफर्म करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा देर वेट करना है, लगभग 10 से 15 सेकेंड रिसिप्ट के लिए, और ये आपको एक रिसिप्ट के रूप में यहाँ पर आपको देगा, जिसमें आपको पूरा डिटेल्स देगा कि आप कितने पैसे ऐड किए हैं, डिपॉजिट किए हैं आप अपने अकाउंट में ATM के थ्रू। तो वो सारा कुछ यहाँ पर रिसिप्ट में देखने को मिलेगा और थोड़ी देर वेट करना है आपको। प्रोसेस अभी कंप्लीट होने ही वाला है, हो गया है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर से हमको रिसिप्ट मिल चुका है। इसमें शो कर रहा है deposit transaction is successful, thank you.
दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आप अपने बैंक अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करने में सफल हुए होंगे और मेरे इस Video को बनाने का मकसद सफल हुआ होगा। Video पसंद आया तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट Video से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। Video पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए Video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।